नमस्कार। अधिकतर लोग सोचते हैं ना कि जो intelligent log होते हैं ना, वह बहुत खुश रहते हैं। और आप एक बात बताऊं आपको, हमारे समाज की एक धारणा क्या है, हमारे समाज के लोगों की थिंकिंग क्या है, सबसे ज़्यादा बढ़िया, बढ़िया से बढ़िया, बढ़िया मकान, अच्छा जॉब, अच्छा स्टेटस, अच्छी फैमिली, अच्छा बिजनेस, मतलब हर चीज अच्छे से अच्छे को बढ़ावा दिया जाता है इन आवर सोसाइटी में। अपनी सोसाइटी की ये थिंकिंग हो गई। अभी प्रेजेंट टाइम की बात कर रहा हूं मैं, पुराने जमाने की बात नहीं कर रहा। पुराने जमाने में तो लोग जैसा होते थे वैसा खा लेते थे, वैसा रह लेते थे, वैसा पहन लेते थे। But now days present time लोगों की थिंकिंग क्या है, अच्छे से अच्छा, बढ़िया से बढ़िया। यह हमारे समाज की थिंकिंग है, यह हमारे सोसाइटीज की थिंकिंग है। हर चीज अच्छी होनी चाहिए। तो जो intelligent log होते हैं ना, आप सो-, अधिकतर लोग सोचते हैं उनके पास हर चीज बढ़िया होती है, सब कुछ होती है, लेकिन पता है वो, वो भी चार या पांच बातों को लेकर हमेशा दुखी रहते हैं, हमेशा सैड रहते हैं। वो बातें क्या है मैं आज आपको bataunga. बाकी बहुत सारे लोग सोचते हैं यार वो intelligent log हैं यार, वाह अच्छी गाड़ी है, वाह अच्छा मकान है, वाह अच्छा स्टेटस मेंटेन करते हैं, वाह। लेकिन उनके जो intelligent log होते हैं ना, उनके पीछे की बात वो नहीं समझते। वो भी चार या बात पांच बातों को लेकर दुखी रहते हैं, सैड रहते हैं। आखिर वो चार या पांच बातें क्या हैं, आइए देखते हैं। Intelligent log kya karte hai, बुद्धिमान व्यक्ति क्या करते हैं, ज्यादा सोचते हैं। कोई छोटी सी भी बात होगी, छोटा सा भी कार्य होगा ना, तो उस कार्य को लेकर एक दिमाग में हुआ बनाएंगे, ज्यादा सोचेंगे। वो हर किसी छोटी छोटी बात को ज्यादा सोचते हैं। वो देखते हैं इसका क्या प्रभाव होगा, आने वाले टाइम में इसका क्या होगा और ऐसा क्यों हो रहा है। मतलब एक छोटी सी बात को भी बहुत ज़्यादा सोचते हैं और ज़्यादा सोच सोच के अपने माइंड में तनाव लाते हैं, उनके माइंड में तनाव पैदा हो जाता है। इसलिए ये जो बुद्धिमान व्यक्ति होते हैं ना, intelligent व्यक्ति होते हैं ना, ये ज़्यादा सोचने का काम करते हैं। और कभी-कभी ये ज़्यादा सोचते हुए अपने माइंड को, अपने दिमाग में, अपने दिल को दुखी कर लेते हैं। बुद्धिमान व्यक्ति, होशियार व्यक्ति क्या करते हैं, हमेशा बड़े उद्देश्य की तलाश में रहते हैं। वो हमेशा ज़्यादा से ज़्यादा पाने की कोशिश करते हैं।
कोई टारगेट वो लेते हैं, कोई टारगेट अचीव कर लिया और उनको पता है यार ये हमारा टारगेट अचीव हो गया, तो फिर वो क्या करते हैं, कोई बहुत बड़ा टारगेट लेंगे। उनका उद्देश्य बड़ा होता जाता है डे डे बाई डे। और जब किसी इंसान का डे बाई डे उद्देश्य बड़ा होता जाता है ना, तो वह इंसान उसके लिए उतनी ही मेहनत करता जाता है। और जब उतनी ही मेहनत करता है तो बीच में हज़ारों रुकावटें आती है, हज़ारों परेशानी आती है, सब कुछ आती है। तो ऐसे लोग क्या करते हैं, हमेशा इस बातों को लेकर भी दुखी रहते हैं कि अपना उद्देश्य बड़ा है, उस उद्देश्य को पार पाना है, उसको कैसे पाया जाए, बस इसी के बारे में सोचते रहते हैं। होशियार लोग, intelligent log, कभी भी ध्यान रखना, आप उनके पास बैठे होंगे, एक बात आपने नोट की होगी, ये जो होशियार लोग होते हैं ना, हमेशा काम की बातें करते हैं, हमेशा इधर उधर की बातें नहीं करते हैं, या फिर कोई गॉसिप नहीं करते हैं, गपशप नहीं लड़ाते हैं बस। और अगर कोई गपशप लड़ा रहे हैं या कोई गॉसिप कर रहे हैं तो वो जो बुद्धिमान व्यक्ति होते हैं शांत चुपचाप सुनेगा। उस गपशप में, उस मजाकिया बात हो रही उसमें इन्वॉल्व नहीं होगा, बस शांत रहेगा। और जब वो बोलेगा ना तो वो तथ्य के साथ बोलेगा, कोई पॉइंट के साथ बोलेगा, वो काम की बात ही करेगा। तो बुद्धिमान व्यक्ति इस चीज़ को भी लेकर दुखी रहते हैं हमेशा, वो किसी चीज़ को एंजॉय नहीं कर पाते, वो हर चीज़ में फैक्ट देखते हैं कि यार इस चीज़ में ऐसा क्यों है, यार इस चीज़ में ऐसा होना चाहिए, मतलब जो चल रहा है वो नहीं, वो उनका दिमाग अलग ही लगता है, नहीं यार इसमें होना चाहिए। मतलब बुद्धिमान व्यक्ति हमेशा कहीं पे भी बोलेंगे उनके मुंह से काम की बात ही निकलेगी, कभी भी वो आनंद की बात नहीं करेंगे, कभी वो खुशी जॉय की बात नहीं करेंगे। बुद्धिमान व्यक्ति इन बातों को लेकर भी कभी-कभी दुखी रहते हैं। और बुद्धिमान व्यक्तियों की सबसे साथ सबसे ज़्यादा एक ट्रेजेडी और होती है, मैं बताता हूँ। जो नॉर्मल, जो अधिकतर लोग हैं ना, बुद्धिमान व्यक्ति होशियार व्यक्ति से ज़्यादा अपेक्षा रखते हैं। ये सोच के भी बुद्धिमान व्यक्ति कभी-कभी दुखी होते हैं, सैड होते हैं। किसी नॉर्मल व्यक्ति को कोई काम दिया जाएगा, उससे अगर काम नहीं हुआ और ऐसे ही बिगड़ गया तो लोग कोई नहीं कहेंगे अरे यार वो तो ऐसे ही ऐसा है यार, किसको काम दे दिया, उसको काम तो आता जाता नहीं, उसको काम दिया, उसको तो देना ही नहीं चाहिए। लेकिन जब किसी बुद्धिमान व्यक्ति को काम दिया जाता है, किसी intelligent व्यक्ति को काम दिया जाता है, तो जब intelligent व्यक्ति को काम देते हैं ना, तो उसको लगता है कि यार लोगों की मेरे से ज़्यादा अपेक्षा है। वो उस काम को बढ़िया बेटर करने की कोशिश करता है, लेकिन उसके मन में एक डर भी रहता है, अरे यार अगर ये कार्य मेरे से बिगड़ गया, अरे यार ये कार्य मेरे से थोड़ा सा भी डिस्टर्ब हो गया तो लोग क्या कहेंगे, क्योंकि लोगों की अपेक्षा तो मुझसे ज़्यादा है, इसीलिए तो मुझे काम दिया है। यही सोचकर बहुत सारा बर्डन अपने दिमाग में ये intelligent log रखते हैं। और जब सारा बर्डन अपने दिमाग में रखते हैं तो ये दुखी होते हैं, ये सैड होते हैं। और जब कभी इनसे काम बिगड़ जाए, जब इनसे कहीं काम डिस्टर्ब हो जाए, तो लोग क्या कहते हैं, अरे यार उस व्यक्ति से काम बिगड़ गया, वो तो इतना intelligent व्यक्ति था यार, इतना बुद्धिमान व्यक्ति था यार, वो ऐसा कैसा काम कर सकता है, वो तो कर ही नहीं सकता यार, ऐसे कैसे उसने मूर्खता कर दी। मतलब उसके ऊपर दस जने पड़ जाएंगे।
गलती है, गलती हर इंसान से हो जाती है, उससे अगर बाय मिस्टेक कोई गलती हो गई तो बस उसको ज़्यादा सुनना पड़ेगा, क्योंकि वो Intelligent है, वो हर काम में परफेक्ट है। यही सोच के तो लोग जो Intelligent होते हैं वो दुखी होते हैं, या लोग हमसे बहुत ज़्यादा अपेक्षा रखते हैं, यार हम क्या करें। Intelligent क्या करते हैं? Intelligent लोग हमेशा ध्यान रख, एक बात और ध्यान रख, वो अपने जीवन से संतुष्ट नहीं रहते, वो हमेशा और पाना चाहते हैं, कुछ और नया नया पाना चाहते हैं। वो जो टारगेट लेते हैं, टारगेट अचीव करने के बाद नया टारगेट लेते हैं, कोई ज़्यादा टारगेट लेते हैं, मतलब वो अपने जीवन से संतुष्ट नहीं रहते, बस पाना चाहते हैं, पाना चाहते हैं। संतुष्टि नाम की उनके जीवन में कोई चीज़ नहीं होती। इस बात को लेकर भी Intelligent log dukhi रहते हैं, अरे यार हमें वो नहीं मिला है, अरे यार हम जीवन में वो पाना चाहते थे यार, बल्कि उन्होंने जीवन में बहुत कुछ पा लिया, एक सामान्य लोगों से तो उनके जीवन में बहुत कुछ है, फिर भी वो लोगों के सामने ये कहते अरे यार फिर भी मैं वहाँ जाना चाहता था लेकिन वहाँ नहीं जा पाया, मैं उस टारगेट को अचीव करना चाहता था पर नहीं कर पाया। बस यही उनकी शिकायत रहती है लोगों में, और जब ये शिकायत रहती तो मन में वो दुखी होते रहते। इसलिए आप कभी ये मत सोचना कि यार Intelligent लोग और हमेशा खुश रहते हैं, और Intelligent लोग तो ऐसे रहते हैं। Intelligent लोग भी कभी-कभी इन बातों को लेकर दुखी होते रहते हैं।